हेलो फ्रेंड्स, मैं रंजीत GS AAJTAK में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, छियासठवीं BPSC Mains एग्जाम और, और PCS mains exam को ध्यान में रख के जो statistics का क्लास चलाया जा रहा है, statistics का जो Video लाया जा रहा है, उसमें आज ये तीसरा Video है। पहले Video में मैंने statistics के बारे में पूरे विस्तार से बताया है, दूसरे Video में बार ग्राफ के बारे में, बारे में बताया है और आज मैं इस Video में आप लोगों को line graph के बारे में बताने वाला हूं। line graph से संबंधित एक प्रश्न को भी सॉल्व करेंगे कि किस तरह से line graph के प्रश्नों को हल किया जाता है। तो ये Video काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है, Video को अंत तक देखें। अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि जो भी मैं Video बनाऊं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग को मालूम है कि line graph जो है वो डाटा को रिप्रेजेंट करने का एक तरीका है, ठीक है। जैसे बार ग्राफ और के बारे में मैंने बताया है, सिमिलर वही चीज़ है कि डाटा को रिप्रेजेंट करने का line graph एक तरीका है। और line graph के अंतर्गत क्या किया जाता है कि एक ही तरह के डाटा को डिफरेंट डा-, डाटा को एक ही तरह के डिफरेंट डाटा को जो आप एक साथ शो कर सकते हैं। जैसे आप इस ग्राफ में देख रहे होंगे कि ये ईयर है, डिफरेंट ईयर है और ये डिफरेंट जो है वो एक्सपेंडिचर है और एक्सपेंडिचर को एक मतलब लाइन पर दिखा दिया गया है और दूसरे लाइन पर दिखा दिया गया है ईयर को। एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस होता है, जैसा कि आप लोग को मालूम है। तो एक्स एक्सिस पर हमने ईयर को दिखा दिया, एक्सपेंडिचर को वाई एक्सिस पे दिखा दिया और उसके डाटा को आप देख रहे हैं किस तरह से लाइन के रूप में दिखा देते हैं। तो लाइन क्या होता है, line graph क्या होता है? line graph क्या है कि एक्चुअली क्या है कि दो डॉट्स या थ्री डॉट्स को मतलब एक साथ जब मिला देते हैं, डॉट्स को जब एक साथ मिला देते हैं तो ये line graph बन जाता है, ठीक है। line graph जो होता है वो दो तरह से व्यक्त किया जाता है, दो तरह का होता है और दो तरह में आपको जान लेते हैं कि एक जो होता है वो सिंगल line graph होता है और दूसरा होता है multiple line graph. Multiple line graph का आप एक उदाहरण वहां देख रहे होंगे कि ये जब एक ही ग्राफ में डिफरेंट डिफरेंट लाइन को शो करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट line graph को शो करते हैं या एक ही ग्राफ में एक से अधिक लाइन को शो करते हैं तो वो मल्टीपल line graph हो जाता है। जब एक ही ग्राफ में सिर्फ एक ही लाइन को शो करते हैं वहाँ कोई कंपैरिजन नहीं होता है। मेनली क्या है कि यहाँ तीन डाटा के बीच कंपैरिजन किया जा रहा है, तो कंपैरिजन वाले मैटर जो होंगे वो मल्टीपल line graph के अंतर्गत आएंगे और सिंगल जो line graph होंगे उसमें किसी डाटा के साथ कंपैरिजन नहीं होगा और डाटा को अप एंड डाउन को शो करने के लिए सुनिश्चित किया जाता है, ठीक है। और यहाँ अप एंड डाउन के साथ साथ हम कंपैरिजन भी करते हैं मल्टीपल line graph में। तो हमारे ख्याल से मल्टीपल line graph आप लोग समझ गए होंगे। आप लोग अच्छी तरह जानते हैं कि एक statistics के प्रश्न को सॉल्व करने की, के लिए मैथ की कुछ बेसिक जानकारियाँ होना जरूरी है, जो मैंने पिछले Video, Video में काफ़ी अच्छे से डिस्कस किया है। उसे देखिएगा, आपको पता चल जाएगा किन किन चीज़ों को आपको चाहिए statistics के प्रश्नों को सॉल्व करने में। और bpsc में जो है वो इसी तरह के statistics आते हैं।
मल्टीपल line graph और लाइन line graph से संबंधित दो प्रश्न होते हैं, इसलिए line graph काफ़ी महत्वपूर्ण है। आज मैं इस वीडियो में एक प्रश्न को आपको पूरे विस्तार से बताऊंगा कि किस तरह से line graph के प्रश्नों को सॉल्व किया जाता है। फिर अगले वीडियो में भी line graph से ही संबंधित दूसरा वीडियो लाऊंगा जिसमें दो प्रश्नों को सॉल्व करके बताऊंगा। तो चलिए हम लोग अब line graph को तो जान ही गए हैं, अब इससे जुड़े हुए प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। line graph में आप देख रहे होंगे कि ये एक्स एक्सिस पे ईयर को शो किया गया है, डिफरेंट ईयर को, और दूसरे एक्सिस मतलब वाई एक्सिस पे आय को शो किया गया है कि 2001 में ए और बी और ती सी जो है वो तीन कंपनियां हैं, ए बी और सी, ठीक है, ए बी और सी तीन कंपनियां हैं। इसके आय को शो किया गया है वाई एक्सिस पे, और किस वर्ष में कितनी आय हो रही है उसको एक्स एक्सिस पे शो किया गया है। तो इसका जो सबसे पहला प्रश्न है वो देख रहे होंगे कि प्रश्न कहता है कि वर्ष 2000 में कंपनी ए के आय प्रतिशत लाभ 20% था, ठीक है। तो सबसे पहले इस प्रश्न को हम लोग सॉल्व करते हैं, उसमें है कि वर्ष 2000 में, ठीक है, वर्ष 2000 में कंपनी ए का ए का प्रतिशत लाभ कितना है, प्रतिशत लाभ है वो है 20%, ठीक है। तो उस वर्ष उसका व्यय कितना है, व्यय पूछा जा रहा है आपसे, व्यय कितना है ये निकालना है हमें, ठीक है, व्यय कितना है वो निकालना है इसी वर्ष 2000 में। तो यहाँ हम देखेंगे कि कंपनी ए जो है वो कौन सा है, ये डॉट वाला है, और ए का जो 2000 में आय कितना है वो 3 लाख रुपए है, ठीक है। तो वर्ष 2000 में ए का आय कितना है, ए का आय जो है वो कितना है, 3 लाख रुपए, ठीक है, 3 लाख रुपए है, इतना रुपए है। इसके व्यय को निकालना है तो व्यय को हम लोग मान लेते हैं एक्स, और इसके आय जो है वो 3 लाख रुपए है, तो हमें लाभ कितने हो जाएंगे, ठीक है, लाभ बराबर होता है क्या, आय, ठीक है, माइनस व्यय। तो आय हमें 3 लाख रुपए है, 3 लाख रुपए माइनस एक्स कर देंगे तो ये मेरा लाभ हो जाएगा। और प्रतिशत लाभ हमको मालूम है कितना है, प्रतिशत लाभ हमको मालूम है वो है 20%। तो प्रतिशत लाभ बराबर क्या होता है, प्रतिशत लाभ बराबर होता है लाभ। तो लाभ मेरा कितना हो गया, 3 लाख माइनस एक्स, तो लाभ लाभ गुने 100, ठीक है, बटा यहाँ हो जाएगा व्यय, ठीक है। मतलब फार्मूला जो हो गया, आपको जो फार्मूला लगाना है वो फार्मूला है प्रतिशत लाभ बराबर, ठीक है, लाभ गुने 100 बटा व्यय। इसी फार्मूला पर हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो प्रतिशत लाभ 20% है, ठीक है, 20% है, और ये हो गया 3 लाख माइनस एक्स इंटू 100, ठीक है, बटा एक्स। आप देखेंगे कि इस 20 से ये 5 बार में कट जाएगा। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो x is equal to आ जाएगा, इसमें 5 से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, 15 लैक्स, minus five x. जब ये x इधर आ जाएगा तो कितना हो जाएगा, x plus five x is equal to fifteen lakhs. तो six x is equal to fifteen lakhs, x is equal to कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा फिफ्टीन लैक्स बटा छः, और इसको जब काटेंगे तो कितना आ जाएगा, दो लाख पचास हजार। ये आपका आंसर हो गया। ठीक है दोस्तों, आपको बताते चले कि आप एग्जाम में, bpsc के एग्जाम में कैलकुलेटर अलाउ है, ये सब कैलकुलेशन करने के लिए आप कैलकुलेटर का प्रयोग कर सकते हैं। तो पहले प्रश्न का जो जवाब था वो आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। पहले प्रश्न जो था वो बीस प्रतिशत उसको लाभ हो रहा था, व्यय हमें निकालना था, व्यय को जिसे हमने एक्स मान लिया, तीन लाख रुपया उसका आय था। एक प्रश्न होता है लाभ बराबर आय माइनस व्यय, तो वो मैंने ये निकाल लिया लाभ, और प्रतिशत लाभ निकालना है तो प्रतिशत लाभ निकालने के लिए यहाँ एक फार्मूला है, उसी फार्मूला पर इसको बैठा दिए और इसको सॉल्व कर दिए, इसका अढ़ाई लाख रुपया आ गया इसका आय। तो पहले प्रश्न को आप अच्छी तरह समझ गए। अब हम लोग दूसरे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दो कहता है कि वर्ष दो हज़ार तीन में कंपनी सी का व्यय कितना है, एक लाख पचहत्तर हजार रुपये है, तो उस कंपनी का लाभ कितना था। ठीक है, तो देखिए दो हज़ार तीन में, वर्ष दो हज़ार तीन में सी का, ठीक है, कंपनी सी का व्यय कितना है, वो है वन पॉइंट फाइव सेवन लाख। ठीक है, तो वर्ष दो हज़ार तीन में, तीन में सी का आय कितना है, यहाँ से देख लेंगे हम लोग। वर्ष दो हज़ार तीन में कंपनी सी का, सी जो है वो सी का आय कितना है, वो है अढ़ाई लाख रुपए। कितना है, टू पॉइंट फाइव जीरो लाख रुपए। ठीक है, तो इसमें कहा जा रहा है कि आप ये बता दीजिए कि कंपनी लाभ कितना कमा रही है। ठीक है, क्या है, लाभ बराबर जो हो जाता है वो आय माइनस व्यय। ठीक है, तो two point five zero lakhs minus one point seven five lakhs, ये हो जाएगा जीरो पॉइंट सेवन फाइव लाख, मतलब पचहत्तर हज़ार रुपये उसको लाभ हो रहा है। अगर इसी में आपसे पूछ दिया जाता है कि प्रतिशत लाभ निकालिए, तो प्रतिशत लाभ बराबर क्या होता है, लाभ गुने सौ, ठीक है, बटा क्या हो जाएगा, व्यय। ठीक है, तो वन पॉइंट सेवन फाइव। अब जब इसको काट देंगे तो लगभग बयालीस दशमलव समथिंग आ जाएगा इसका आंसर एट परसेंट। ठीक है, बयालीस दशमलव एट परसेंट के आसपास में आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, अब तीसरे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तीसरा प्रश्न आप देख रहे होंगे कि ये कह रहा है कि विगत वर्षों में कंपनी ए की औसत आय निकालिए। ठीक है, तो विगत वर्षों मतलब वर्ष 2001 में ए की आय कितना है, वर्ष 2001 में ए की आय देखेंगे तो यहाँ आ जाता है 2.75 लाख, ठीक है। उसी तरह 2002 में अगर आय देखेंगे ए का तो वो 2002 में कितना आ जाता है, 2002 में ए का आय आ जाता है 3 लाख, ठीक है। उसी तरह 2003 में आय देखेंगे ए का तो जो 2003 में ए का आय आ जाता है 3.5 लाख, ठीक है, 3.5 लाख। फिर 2004 में कितना आय आ जाता है इसका, 2004 में देखेंगे आय आ जाता है ए का 3 लाख, ठीक है, 3 लाख। 2005 में ए का आय कितना आ जाता है, 2005 में देखेंगे फिर ए का आय जो है वो कितना आ जाता है, 2.5 लाख रुपए, ठीक है, 2.5 लाख। और 2006 में ए की आय कितना आ जाता है, 2006 में आप ए की आय देखेंगे तो 3.75 है, 3.75 लाख, ठीक है। तो अब हमें आय तो निकल गया, यहाँ पूछा जा रहा है कि औसत आय कितना था, तो औसत आय निकालने के लिए हम लोग क्या करते हैं, सभी आय को जोड़ करके और जितना है साल है उससे भाग दे देते हैं। तो 2.75 plus 3 plus 3.5 plus 3 plus 2.5 plus 3.75 by 6 lakh, ठीक है, बाई 6 लाख। जब इसको आप कैलकुलेट करेंगे, ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा 18, 18 बाई 6, इसको काट दीजिएगा 3 लाख। तो इसका औसत आय कितना हो जाएगा, 3 लाख रुपए इसका औसत आय हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आपको किसी तरह का कोई भी समस्या हो तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं आपकी तैयारी से संबंधित। क्योंकि मैं रेगुलर आप लोगों के तैयारी में जो है मेंस की तैयारी के लिए करंट अफेयर्स का जो वीडियो ला रहा हूँ उस पर आप लोग अपना प्यार नहीं बरसा रहे हैं, मतलब आप लोग उसको तवज्जो नहीं दे रहे हैं। लेकिन दोस्तों मैं कहूँ कि वो करंट अफेयर्स का वीडियो ना आपको मतलब लगभग 60% कवर करेगा मेंस का, इसलिए उस वीडियो को भी देखिए। अगर किसी भी तरह का कोई statistics से संबंधित प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर GS AAJTAK 1 के नाम से एक चैट ग्रुप टेलीग्राम चैनल है, टेलीग्राम ग्रुप है, उस ग्रुप में ज्वाइन करके भी वहाँ से आप पूछ सकते हैं। मैं डेफिनेटली आपके सवालों का जवाब देने का प्रयास करूँगा, ठीक है। तो चौथा प्रश्न है कि पिछले वर्ष की तुलना में 2006 में कंपनी बी की आय में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई। तो देखिएगा कि वर्ष 2006, वर्ष 2006 में बी की आय कितनी थी, बी की आय कितनी है ये देख लेना है। तो वर्ष 2006 में अगर हम लोग बी की आय करेंगे तो बी ये है और बी की आय जो है वो कितना है, 3.5 लाख रुपए है, ठीक है। तो बी की आय कितनी है, 3.5 लाख रुपए है।
और विगत पिछले वर्ष की बात कर रहे हैं तो 2005 में भी देखना होगा। 2005 में बी की आय कितनी हो जाती है, तो 2005 में बी की आय अगर देखेंगे तो 3 लाख रुपए, ठीक है, तो ये 3 लाख रुपए है। तो कहता है कि कितने प्रतिशत की आय में वृद्धि हो गई, तो वृद्धि कितने प्रतिशत की हो गई वो भी देख लीजिए। वृद्धि हो जाता है वो हो जाएगा साढ़े तीन लाख माइनस तीन लाख, तो ये वृद्धि जो हो जाएगा वो 0.5 लाख का हो जाएगा, ठीक है। और प्रतिशत वृद्धि निकालने के लिए आप लोग क्या करेंगे, वृद्धि, ठीक है, वृद्धि गुने 100 बटा जो पिछले वर्ष का आय होगा वो आ जाएगा, मतलब 3 लाख, ठीक है। अगर यहाँ से इसको एक शून्य को हटा देंगे यहाँ आ जाएगा, और एक शून्य से एक शून्य यहाँ कट जाएगा, तो पचास बाई तीन जो आपको लगभग कितना हो जाएगा, 16.6% के आसपास में ये आपका आंसर हो जाएगा। दोस्तों हमें पूरी उम्मीद है कि आप statistics के इस सवाल को अच्छी तरह समझ गए होंगे। अगर किसी तरह की कोई समस्या है तो टेलीग्राम चैनल में आप आके टेलीग्राम ग्रुप में GS AAJTAK के नाम से है, वहाँ आप सवाल पूछिए, मैं आपके सवालों का जवाब देने का प्रयास करूँगा। फिर अगले Video में मैं statistics में क्या लाऊं ये भी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएंगे, ताकि मैं आपके statistics की तैयारी को अच्छी तरह करा सकूँ। दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले Video में एक नए टॉपिक के साथ।